Dear students, welcome back. Liberty या फ्रीडम पे ये दूसरा वीडियो है उस series में जो MA POLITICAL SCIENCE के लिए मैं कोशिश कर रहा हूं, और ये हो सकता है सबसे डिफिकल्ट भी और सबसे इनलाइटिंग भी, क्योंकि आज हम चर्चा कर रहे हैं Immanuel Kant और उनके फ्रीडम एज ऑटोनॉमी के कॉन्सेप्ट पे। ऑफ कोर्स कंपेयर करेंगे जॉन स्टुअर्ट मिल की जो फ्रीडम एज ऑटोनॉमी एक कॉन्सेप्ट था जो उतना टफ नहीं है, उससे उनका कंपेयर भी करेंगे क्योंकि उस सिलेबस में है। और एक बात और बता दें कि जब भी आप कांत के फ्रीडम के कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे या समझने की, तो आपको उनके मोरल फिलोसफी को जरूर चर्चा करनी पड़ेगी या समझनी पड़ेगी, इसलिए वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। But I will try my best. Let us begin Liberty part two. ये हिंदी में है, इसका इंग्लिश वर्जन भी आएगा। Freedom as autonomy, Immanuel Kant, and then comparing it with Mill's freedom as autonomy. सबसे पहले हम लोग Immanuel Kant के व्यू को देखते हैं कि उनका व्यू फ्रीडम पे क्या है और वो फ्रीडम को कैसे एज ऑटोनॉमी मानते हैं, इसका मायने क्या होता है। उसके पहले थोड़ी सी कॉन्टेक्स्ट, उनकी एक बायोग्राफी जैसा समझ लीजिए। Immanuel Kant, आप इनका पीरियड देख सकते हैं, ये सेवन एटीन्थ सेंचुरी कह लीजिए इनका पीरियड रहा है, जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन का टाइम था उसके ये एक तरह से बहुत बड़े फिलोसफर उस समय के थे। He was a German philosopher and one of the main enlightenment thinker. यदि इनलाइटनमेंट का एक व्यक्ति को आप देख सकते हैं रूसो के साथ में, तो वो Immanuel Kant हैं। उन्होंने बुक लिखा था, एसे लिखा था, what is enlightenment, मैंने आपको इस पे पढ़ाया भी है। आप उनको मॉडर्न प्लेटो कह सकते हैं। Like Plato, he was a rationalist. Rationalist versus empiricist, I hope कि आप अब तक समझ गए होंगे। इसका मायने ये होता है, रैशनलिस्ट वो होते हैं जो, जो सेंस एक्सपीरियंस से जो हम नॉलेज लेते हैं, उसके अलावा उनका मानना होता है कि एक नॉलेज की एक एक्सपीरियंस से परे भी कोई जो है एक दुनिया है जहां पे कि प्योर रीजन से, प्योर रैशनलिटी से, ए प्रायरी, मतलब आप बिना किसी सेंस एक्सपीरियंस के भी नॉलेज गेन, गेन कर सकते हैं। मतलब कुछ ऐसा है जो आप सेंस एक्सपीरियंस से नहीं ले सकते हैं, नॉलेज का वो पार्ट जो उसको मानते हैं वो रैशनलिस्ट होते हैं, और जो मानते हैं कि केवल हम सेंस एक्सपीरियंस से ही नॉलेज ले सकते हैं वो एम्पिरिसिस्ट होते हैं, जैसे ह्यूम को आप याद कीजिए। तो ये एक रैशनलिस्ट थे प्लेटो के जैसे। आइडियलिस्ट थे, ऑफ कोर्स जो भी रैशनलिस्ट होंगे आइडियलिस्ट होंगे, क्योंकि वो एक ऐसी दुनिया की परिकल्पना करते हैं जो रीजन पे आधारित है, रैशनलिटी पे आधारित है, जो हमारे दिखने वाली दुनिया से अलग है, तो इसलिए वो आइडियलिस्ट हो जाते हैं। And also he mixed politics with morality and ethics. यहाँ पे आप प्लेटो को देख सकते हैं, यहाँ पे आप गांधी जी को देख सकते हैं, जो शायद प्लेटो से प्रभावित थे तो Immanuel Kant से भी प्रभावित हैं, जहां मैकियावेली से अलग हो जाते हैं, जहां मोरलिटी, इथिक्स, POLITICS का पार्ट बनता है, जहां रिलीजन एक तरह से POLITICS का पार्ट बनता है, रिलीजन का वो पार्ट जो मोरलिटी, इथिक्स, स्पिरिचुअलिटी है।
इसीलिए कांत हमको हर जगह दिखते हैं, गांधी जी में दिखते हैं, मॉडर्न लॉ में दिखते हैं, आगे हम लोग चर्चा भी करेंगे। Proponent of Kantian deontological moral philosophy, इन्होंने अपनी ही धारा चलाई। आप कांतियन हो सकते हैं, जैसे आप गांधीयन हो सकते हैं, प्लेटोनिक है, उस तरह से कांतियन डिओंटोलॉजिकल मोरल फिलोसफी। यहाँ डिओंटोलॉजी और टेलियोलॉजी का जो फर्क है, मुझे लगता है शायद आपको पता है, नहीं तो एक लाइन में यह है कि डिओंटोलॉजिकल मतलब यह है कि केवल ये नहीं कि जो गोल या आपका लक्ष्य एंड जो है वो पवित्र हो, अच्छा हो, गुड हो, आप किस रूल से, किस मोटिव से, किस इंटेंशन से आप उसको अचीव करने की शुरुआत करते हैं वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। मतलब माध्यम भी और आपका इनिशियल इंटेंशन भी उस लक्ष्य को प्राप्त करने का वो भी पवित्र होना चाहिए। डिओंटोलॉजी है। टेलियोलॉजी जो यूटिलिटेरियनिज्म में है या मैकियावेलियन में है कि कैसे भी बाय हुक एंड क्रूक यदि आप अंत जो है वो गुड है तो सब उसके पहले का क्या है, मीन्स क्या है, रूल क्या अडॉप्ट करते हैं उसको करने के लिए, आपका इंटेंशन क्या था, ये सब मायने नहीं रखता है। वो टेलियोलॉजिकल है। टेलो मतलब कि जो एंड, अंत भला तो सब भला। लेकिन यहाँ पे डिओंटोलॉजिकल है। और आपको याद होना चाहिए कि गांधी जी भी जो डिओंटोलॉजिस्ट थे, केवल ये नहीं कि आपका लक्ष्य प्राप्त हो जाए, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए आपका मोटिव क्या है, इंटेंशन क्या है, आप किस मोटिव से उसको शुरुआत करते हैं, क्या रूल अडॉप्ट करते हैं, क्या मीन्स माध्यम अप्लाई करते हैं, वो भी उतना ही पवित्र होना चाहिए, गुड होना चाहिए, वर्चुअस होना चाहिए, एथिकल होना चाहिए। तो और ये जो उनका फिलॉसफी है, it is best represented by his categorical imperative. इस पे चर्चा करना जरूरी होगा तो हम लोग करेंगे इस वीडियो में। His idea of freedom as autonomy was in response to empiricist account of philosophy of David Hume. आपको मैंने बताया कि वो एक ग्रेट एम्पिरिसिस्ट थे, उनका बहुत प्रभाव था उस समय एनलाइटनमेंट के, वो भी एक फिगर थे। तो वो एम्पिरिसिस्ट थे कि सभी कुछ सेंस एक्सपीरियंस से ही नॉलेज हो सकता है, उसके परे कुछ कुछ भी नहीं है, जो वर्ल्ड है वो वही इसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, लाइक that जो एरिस्टोटल। एंड यूटिलिटेरियन कॉन्सेप्ट जो मोरालिटी का था, जो जेरेमी बेंथम ने दिया, उसको भी वो काटते हैं। तो डेविड ह्यूम के एम्पिरिसिज्म को और यूटिलिटेरियनिज्म को काटते हैं। यूटिलिटेरियनिज्म में क्या है, मोरालिटी का प्रिंसिपल ये है कि वो करना मोरल है जो मैक्सिमम हैप्पीनेस को बढ़ाए। मतलब कि यदि पेन और प्लेजर को हम क्वांटिफाई कर लें तो ऐसा कोई भी एक्ट जो सम टोटल ऑफ प्लेजर को बढ़ाए वो एक्ट करना मोरल है। यही यूटिलिटेरियनिज्म था। कांत इसको काटते हैं, उनका कहना है कि ये गलत है, इमोरल है एक्चुअली। हम लोग देखेंगे कैसे। His idea of freedom as part of his moral philosophy is contained in the following books. इन सब बुक्स में है groundwork of ground work of metaphysics of moral, आप ईयर भी देख लीजिए, critique of pure reason, critique of practical reason, critique of judgement. He also wrote, ये भी आपको यूजीसी नेट सब में पूछ सकता है, परपेचुअल पीस है फिलोसॉफिकल स्केच उन्होंने लिखा, एसे उन्होंने लिखा व्हाट इज एनलाइटनमेंट, ये तो मैंने आपको कहा ही था। तो इससे कई क्वेश्चन आपको यूजीसी नेट और कंपटीशन में या पीजीईटी में आ सकते हैं, इसीलिए भी आपको ये सब देखना जरूरी है।
अब आइए कांत के का जो कॉन्सेप्ट था फ्रीडम को, उसको थोड़ा आ, हम लोग एक जिस्ट एक स्लाइड में समझने की कोशिश करते हैं। वैसे इस पे काफी डिस्कशन होगी, स्लाइड का डिस्कशन लंबा होगा। आ, उनके लिए फ्रीडम इज एक्टिंग ऑटोनोमसली। अब ये एक्टिंग ऑटोनोमसली का मायने क्या होता है, एक लाइन में समझिए तो इसका मायने होता है कि आप उसी लॉ पे एक्ट करते हैं या उसी रूल पे एक्ट करते हैं जो आपने खुद अपने लिए बनाया है। मतलब आप किसी दूसरे के रूल, एक्ट, गाइडेंस पे एक्ट नहीं करते हैं। तो ये इसका मायने है। लेकिन इसके कई मायने हैं जो बताते हैं कि उनका कॉन्सेप्ट फ्रीडम का क्या था। इसका एक मायने है कि, कि आप एक्ट करते हैं as per free and good will. अब ये अपने आप में बहुत कंसाइज बात है, मतलब आपका विल फ्री है, तो वो तो मैंने आपको बता दिया कि आप अपने ही लॉ, अपने ही रूल जिसके खुद आप ऑथर है उसी पे आप एक्ट करते हैं, तो ऑटोनोमसली एक्ट करते हैं। आप एक्ट करते हैं as per your good will. Good will का एक्ट करने का मतलब क्या होता है, जो यहां लिखा हुआ है कि doing acts which is in itself is moral, virtuous, intrinsically good. आप किसी कार्य को जस्ट एक मोरल ड्यूटी के तौर पे करते हैं। आप कार्य को केवल इसलिए करते हैं कि वो कार्य करना अच्छा है, इसलिए नहीं करते हैं कि उस कार्य को करके आपको कुछ प्राप्त हो जाएगा, कुछ धन, कुछ यश, मतलब कुछ रेप्यूटेशन, कोई इंटरेस्ट, कुछ नहीं। जैसे आप एग्जाम्पल लीजिए इसका, आ, बहुत फेमस एग्जाम्पल है। मान लीजिए एक शॉपकीपर है और वो उसके पास में एक ऐसा आदमी आता है जो उसको पता है कि ये मोहल्ले में पहली बार आया है, ये बाहर का है, और उसको किसी चीज का पूछता है, उसको कोई कीमत का अंदाजा नहीं है, दुकानदार चाहे तो उसको ठग सकता है, लेकिन वो दुकानदार जो है वो नहीं ठगता है और वो सोचता है कि यदि हम इसको ठग लेंगे तो मेरी रेपुटेशन खराब होगी और उससे मेरी बाद में सेल कम होगी। कांत का कहना है कि ये जो ये जो एक्शन है ये गुड है, लेकिन ये गुड विल के साथ किया हुआ नहीं है, ये मोरल एक्ट नहीं है कांत के अनुसार। क्यों? क्योंकि इस एक्ट में एक चाहत है, एक आपका मोटिव है कि हमको कुछ बेनिफिट हो, हमारा रेपुटेशन बढ़े। तो ऐसे में जो है वो एक्ट मोरल एक्ट नहीं है क्योंकि वो गुड विल से नहीं किया गया। लेकिन यदि वही दुकानदार, चाहे उसको कोई रेपुटेशन की चिंता हो नहीं हो, सेल की चिंता हो ना हो, प्रॉफिट की चिंता हो ना हो, लेकिन यदि वो ऐसा करता ही है क्योंकि उसकी वो मोरल ड्यूटी है, उसको लगता है कि ऐसा करना हमारा मोरल ड्यूटी है, तो वो एक्ट मोरल है। इसके इसमें क्या है कि उस एक्ट अपने आप में एंड है, वो किसी और चीज का माध्यम नहीं है, मीन्स नहीं है। कांत के लिए ऐसा ही एक्ट मोरल है, ये समझिए। Good will as a moral duty, अपने हिंदू धर्मा से भी आप इसका कंपेयर कर सकते हैं, वहां भी धर्म को करना एक मोरल ड्यूटी है, बहुत मिलता है।
फ्री विल आपको मैंने बता दिया कि आप अपना खुद जो है लॉ रूल के निर्माता हैं, उसी को फॉलो करते हैं। इसका एक दूसरा भी मीनिंग है कि आप जो है अपना एंड गोल, लाइफ का पर्पस खुद तय करते हैं। आप जो है एकदम अलग हैं किसी ऐसे ऑब्जेक्ट से जो अपना एंड गोल तय नहीं कर सकता है। Without any internal and external constraint, आप पे ना तो कोई बाहर का कंस्ट्रेन है आपके एंड गोल को सेट करने में, ना इंटरनल है। Without getting influenced of inclination, desire, passion of oneself and other, ना तो अपने डिजायर, पैशन, इंक्लिनेशन से आप अफेक्टेड होते हैं अपने एंड गोल को सेट करने में, और ना ही दूसरे से। दूसरे से का क्या मतलब होता है? आपको कोई दूसरा कब कब गाइड करने लगता है, कब आपके दिमाग पे कंट्रोल करता है? जब आप उसके विम्स, फैंसीज, उसके इंक्लिनेशन, उसके इंटरेस्ट, उसके डिजायर, उसके पैशन से जो है आप अपना एंड गोल सेट करने लगते हैं, तब आपको वो कंट्रोल करता है। लेकिन ना तो आप उसके विम्स फैंसीज पे जाते हैं, ना ही अपने ही इंटरनल डिजायर, पैशन या विम्स फैंसी पे जाते हैं, तब आप एक तरह से आपका विल जो है वो फ्री है। तो ये हो गया फ्री विल है, गुड विल है। देन आपने समझ लिया कि एक्ट को आप, आप जो करते हैं एज ए मोरल ड्यूटी करते हैं, as a end in itself करते हैं, कोई उससे जो है बेनिफिट के लिए नहीं करते हैं, तब वो एक्ट जो है मोरल है। Treating oneself and other as end in itself. अब आप देखेंगे बार बार एंड इसलिए आता है कि कांत के अनुसार जो है ना मोरलिटी किंगडम ऑफ एंड्स में रिसाइड करती है, वो किंगडम ऑफ मीन्स में नहीं करती है। हर चीज अपने आप में एंड है, अपने आप में ही पूर्ण है, वो किसी चीज का माध्यम नहीं है। ना तो आप जो कार्य करते हो वो किसी चीज का माध्यम है, ना जो लोग जिससे आप इंटरेक्ट करते हो वो किसी चीज का माध्यम है। जिससे भी आप इंटरेक्ट करते हो, अपने भाई बहन, पति पत्नी, स्टूडेंट, टीचर, वो अपने आप में एज ए ह्यूमन बीइंग जो है वो एंड इन इटसेल्फ है, कोई उसका इक्वल मोरल वर्थ है। आप किसी भी ह्यूमन को एक माध्यम या मीन्स के लिए मत यूज करो अपने इंटरेस्ट के लिए, बेनिफिट के लिए, प्रॉफिट के लिए। आप यदि कोई नेता मान लो लाखों लोगों को यूज करता है अपने सत्ता के लिए, पावर के लिए, तो वो ह्यूजली इमोरल एक्ट है as per as per Kant. Machiavelli के अनुसार नहीं, लेकिन कांत के अनुसार यस, उसके मोरल फिलोसफी, क्योंकि आपने ह्यूमन को एज ए मीन्स यूज किया, माध्यम यूज किया अपने पर्पस के लिए। इनके लिए जो है obeying moral principle as its co-author with all other humanity, ये है फ्रीडम। मतलब आगे हम लोग और इसको समझेंगे। मैंने आपको कहा कि ऑटोनोमसली एक्ट करने का मतलब है कि आप ऑथर खुद हो उस रूल का, उस लॉ का जिसको आप फॉलो करते हो, और वो रूल लॉ जो है वो यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल है बेसिकली, जिसके आप भी को ऑथर हो और सभी ह्यूमैनिटी के जो मेंबर हैं as equal rational moral agent वो भी आपके साथ को ऑथर है, और उसको आप जो है अक्षरशः पालन करते हो उस यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल को, जिन जिसको उन्होंने कैटेगरिकल इंपेरेटिव बोला, जिसके आप ऑथर खुद हो।
एंड उनके लिए मोरल फ्रीडम क्या है? फ्रीडम एक्चुअली मोरल फ्रीडम है freedom from inclination, desire, passion of one self and and whims and fancies of other. जो मैंने यहाँ पे बोला वही है, मतलब फ्री विल होना जो है मोरल फ्रीडम है। और ये जो है मोरल फ्रीडम इस रूप में भी आप देख सकते हैं कि इसको आप सेल्फ गवर्नमेंट कर सकते हैं, सेल्फ डेवलपमेंट, मोरल परफेक्शन कर सकते हैं। गांधी जी का स्वराज याद याद कीजिए, वही ये है। Attaining virtue and goodness, goodness, moral perfection, self mastery, self realization. All Gandhian thought जो स्वराज का है वो इनका फ्रीडम का कॉन्सेप्ट है। अब दूसरा यहाँ पे आइए तो ये, ये, ये सारे चीजें डिनोट करते हैं एक्टिंग ऑटोनोमसली, और यही डिनोट करते हैं कांतियन फ्रीडम एज ऑटोनॉमी को। देन एक दो और पॉइंट इसमें है कि pure practical reason, rationality as source of moral principle. अब ये बड़ा हैवी है प्योर प्रैक्टिकल रीजन, इस पे तो पूरी एक घंटे क्लास ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये समझिए कि प्योर रीजन वो है जो एकदम रैशनल है, मतलब प्योर रीजन है थ्योरेटिकल रीजन जो किसी तरह से सेंस एक्सपीरियंस पे बेस्ड नहीं है, जो आप जस्ट एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग थिंकिंग से आप ट्रांसडेंटल जिसको कहते हैं वर्ल्ड में चले जाइए, आगे हम लोग देखेंगे वो न्यूमनल वर्ल्ड वो बोलते हैं, वहां पे जो प्योर रीजन है थ्योरेटिकल रीजन कर लीजिए। और प्रैक्टिकल रीजन क्या है? वो रीजन जो डे टू डे में हम जो है अपने डील करने के लिए जो नेचुरल वर्ल्ड, जो कॉजेशन का वर्ल्ड है, टाइम स्पेस का वर्ल्ड है, फिनोमिनल वर्ल्ड है, उसमें काम करने के लिए जो रीजन अपनाते हैं। जब आप दोनों मिल जाता है प्योर प्रैक्टिकल रीजन, आप रीजन तो लाते हैं उस प्योर ट्रांसडेंटल वर्ल्ड से, वर्ल्ड ऑफ मॉरलिटी से, किंगडम ऑफ इंड से, लेकिन उसको इस्तेमाल करते हैं नेचुरल वर्ल्ड में जीवन जीने के लिए, तब वो हो जाता है प्योर प्योर प्रैक्टिकल रीजन। और यही जो रीजन प्योर प्रैक्टिकल रीजन है, ये सोर्स ऑफ आपका मोरल प्रिंसिपल होना चाहिए, सोर्स ऑफ आपका मोरल एक्ट होना चाहिए, और उसी के बेसिस पे आपको जो है एक्ट करना चाहिए, तो आप फ्री हैं, आप मोरली फ्री हैं। सो, उन्होंने जो है फ्रीडम, ऑटोनॉमी, वर्च्यू, मोरालिटी और गुडनेस सबको एक मिला दिया। उनका कहना था कि acting autonomously is acting freely, acting freely is acting morally, acting autonomously, freely, morally is being virtuous and attaining, attaining moral perfection and goodness. तो आप समझ सकते हैं कि कैसे उनका जो पूरा मोरल फिलोसफी है वो फ्रीडम के साथ जुड़ा हुआ, उसको आप अलग करके नहीं देख सकते हैं। This is the gist of Kant's concept of freedom. अब हम लोग थोड़ा तेजी से एक दो स्लाइड में इसको हम लोग समअप कर सकते हैं as far as his concept of freedom is concerned. यहाँ पे एक समझिए कि जो मैंने आपको अभी कह, कह ही दिया है कि दो वर्ल्ड की कल्पना वो करते हैं। जस्ट याद कीजिए आप न्यूटन को जो डिवाइडेड लाइन की बात करते हैं, एक इंटेलिजिबल वर्ल्ड और एक जो हमारा वर्ल्ड जिसमें हम रहते हैं विजिबल वर्ल्ड।
उसी तरह वो कहते हैं कि वो दुनिया जो फिनोमिनल दुनिया, जो फिनोमिनल वर्ल्ड जहां हम रहते हैं, जो वर्ल्ड ऑफ नेचर है, वर्ल्ड ऑफ कॉजेशन है, world of time and space है, वो वर्ल्ड और जो न्यूमिनल वर्ल्ड जो यहाँ मैंने एक्सप्लेन किया है, वो दुनिया जो मोरल वर्ल्ड है, world beyond time and space है, कॉज एंड इफेक्ट है, ट्रांसडेंटल वर्ल्ड है, वो किंगडम ऑफ एंड है, वो वर्ल्ड ऑफ रीजन रैशनलिटी है, ए प्रायरी है of the sense experience and empirical world, उससे एकदम ट्रांसडेंटल, उससे हट के है, वो ए प्रायरी है। एंड वो जो वर्ल्ड है न्यूमिनल वर्ल्ड, वो गवर्न होता है यूनिवर्सल मोरल लॉ प्रिंसिपल से। ये एक अलग दुनिया है, उस दुनिया की कल्पना करते हैं, लेकिन इस दोनों दुनिया को हार्मोनाइज भी करते हैं। आगे हम लोग देखेंगे। प्योर प्रैक्टिकल रीजन वही है, प्योर रीजन जो है न्यूमिनल वर्ल्ड का है, प्रैक्टिकल रीजन फिनोमिनल वर्ल्ड का है, लेकिन प्योर प्रैक्टिकल रीजन से आप फिनोमिनल वर्ल्ड में जो है आप मोरालिटी न्यूमिनल वर्ल्ड से ला के अपने एक्ट को मोरल बना सकते हैं फिनोमिनल वर्ल्ड में। ये ये उनका जो प्रयास था, ये बहुत ही बड़ा ग्रैंड प्रयास था। इसमें दशकों तक उन्होंने इस पे मेहनत की, रिसर्च किया और एक लॉजिक बनाया। आपको मैं बहुत आसानी से समझा रहा हूं, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ा सा ग्रैंड लॉजिक है। सुनने में बहुत सिंपल लगता है, आपको बताएंगे कैसे बहुत सिंपल भी है और कैसे कॉम्प्लेक्स है। अब यहाँ देखिए फिनोमिनल वर्ल्ड पे एक दो चीज और जानिए कि ये जो मैंने सब बताया कि ये नेचुरल वर्ल्ड है, इंपेरिकल वर्ल्ड है, world of cause and effect है, टाइम एंड स्पेस है, आप इसको जो है वर्ल्ड ऑफ न्यूटोनियन लॉ कह सकते हैं। इसी में न्यूटन का लॉ आपको याद होगा कि उस समय में मॉडर्निटी इनलाइटनमेंट में न्यूटन का जो लॉ था वो एक प्रोपेलेंट था, वो इंजन था इनलाइटनमेंट का, जिसको कि साइंटिफिक मॉडर्न एज कहते हैं। बाद में इसको पोस्ट मॉडर्निज्म ने और क्वांटम मैकेनिक्स ने उसको ध्वस्त किया, लेकिन उस समय में था कि ये दुनिया में जो है लॉ यूनिवर्सल है। आप एक पत्थर को ठोकर मारो, कितने फोर्स से मारोगे और क्या मोमेंटम होगा, कितने दूर चलेगा, ये आप टिम्बकटू में मारो, चाहे आप जोहान्सबर्ग में मारो, चाहे आप अंडमान निकोबार में मारो, चाहे आप अलास्का में मारो, एक जैसा होगा, पत्थर की नियति एक जैसी होगी। ये यूनिवर्सलाइजेशन करना लॉ ऑफ नेचर को न्यूटन का बहुत बड़ा एक रोल था और उससे जो है वो साइंटिफिक एज आई। तो ये जो वर्ल्ड है फिनोमिनल वर्ल्ड, वो न्यूटोनियन लॉ का वर्ल्ड है। फोर्स, मोशन, ग्रेविटी, वो मतलब बिल्कुल एकदम फिक्स है, यूनिवर्सल है, हर जगह एक जैसा है। World of cause and effect है, हर कुछ जो है कॉज इफेक्ट से होती है, कुछ करोगे तो कुछ होगा, टाइम स्पेस का है world. World in which object follow law whose source is outside them, external to them. अब यहाँ पे समझिए, एक पत्थर है, आप इसको जो है एक छत से नीचे गिराते हो, क्या ये पत्थर नीचे गिरने के बजाय क्या ऊपर जा सकता है यदि इसकी मर्जी हो तो? कुछ नहीं, कुछ भी टेबल को लात मारो गिर पड़ेगा, क्या वो खड़ा रह सकता है? मतलब जो ये जो वर्ल्ड है कॉजेशन का वर्ल्ड, उसमें जो भी ऑब्जेक्ट हैं वो एक कोई लॉ जिसके वो खुद ऑथर नहीं है, पत्थर ने लॉ नहीं लिखा है न्यूटन का लॉ, वो नेचर का लॉ है, उसको उससे वो जो है अफेक्टेड होते हैं, उसको ही वो फॉलो करते हैं। यानी कहने का मतलब है कि वो अपना गोल या एंड पर्पस खुद सेट नहीं करते हैं, वो गिवन है, वो नेचर के द्वारा गिवन है, जस्ट वो कठपुतली की तरह जो है वो एक्ट करते हैं। इसी तरह से हॉब्स जो है आदमी को कल्पना करते हैं, ह्यूमन को, कि वो एक कठपुतली है, मोशन एंड इमोशंस, मोशन जो है उसका डिजायर पैदा करता है और वो just bundle of matter in motion है। तो वो जो न्यूटोनियन व्यू से ही इस तरह का जो है फिलोसफिकल व्यू हॉब्स का आता है या मेटेरियलिस्टिक व्यू आता है। अब यहाँ पे वो एकदम बिल्कुल अलग है। तो ये कहते हैं, कांत कहते हैं कि जो फिनोमिनल वर्ल्ड है उसमें ऑब्जेक्ट, आदमी भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, दे एक्ट हेटेरोनोमियसली। मेरे प्रोनाउंसिएशन समझ जाइए, हेटेरोनोमसली। हेटेरोनोमसली का मतलब यह है कि they are not acting autonomously, वो खुद जो है अपना गोल एंड सेट नहीं कर सकते इस वर्ल्ड में। ऑब्जेक्ट, पत्थर को याद कीजिए, टेबल कुर्सी को याद कीजिए, नहीं सेट कर सकते। वो किसी दूसरे के द्वारा बनाए गए लॉ रूल पे जस्ट जो है वो एक्ट करते हैं, अपना उनका कुछ वजूद नहीं है। लेकिन जो न्यूमिनल वर्ल्ड है वो वर्ल्ड है जहां आदमी autonomously as a rational moral agent, एक ह्यूमन ऑटोनोमसली एक्ट कर सकता है, वो खुद ऑथर बन सकता है उस लॉ का जिसको वो पालन करेगा अपने जीवन में। वो खुद अपना गोल एंड सेट कर सकता है, वो अपना पर्पस लाइफ का खुद तय कर सकता है, अपना भाग्य निर्माता खुद है। तो वहां ऑटोनोमसली, तो उनका कहना है कि ह्यूमन जो है because of being a rational moral agent, वो न्यूमिनल वर्ल्ड के बासी हैं, रहते हैं वो फिनोमिनल वर्ल्ड में, लेकिन वो पत्थर और इवन अदर जीव जंतुओं से भी जो है प्लांट और इन कीड़े मकोड़ों से अलग है। वो न्यूमिनल वर्ल्ड की ताकत उनके पास है, वहां पे वो प्योर रीजन से जो है वो समझ सकते हैं क्या करना अच्छा है, क्या करना बुरा है, और उसको वो प्योर प्रैक्टिकल रीजन से फिनोमिनल वर्ल्ड में ला के अपना जीवन जी सकते हैं मोरली, इथिकली, वर्चुअली, वर्चुअसली, और वो मोरल परफेक्शन प्राप्त कर सकते हैं, वो गुड will generate कर सकते हैं। यही बेसिकली उनका फ्रीडम है। और वैसे ही लोग जो ऐसा कर पाते हैं वो फ्री हैं, बाकी अनफ्री हैं। वो जस्ट लाइक पत्थर के जैसे हैं, वो पेड़ पौधों के जैसे हैं, वो जानवरों के जैसे हैं। तो यही चीज यहाँ पे कहा गया है, freedom is acting autonomously by following the universal moral law. और यही वो कहते हैं कि जब आप ऑटोनोमसली एक्ट करते हैं तो आप कौन सा लॉ फॉलो करते हैं? आप भी एक न्यूटोनियन लाइट लॉ टाइप का फॉलो करते हैं। मतलब कांत जो है वो न्यूमिनल वर्ल्ड के न्यूटन बनना चाहते थे। उन्होंने कहा जैसे फिनोमिनल वर्ल्ड में थ्री लॉ ऑफ मोशन है, वैसे न्यूमिनल वर्ल्ड में हम थ्री लॉ ऑफ मोरलिटी हम देते हैं, उसको उन्होंने कैटेगोरिकल इंपेरेटिव बोला, जो आगे हम लोग देखेंगे। आप उसको फॉलो करेंगे तो वो भी यूनिवर्सल है। आप टिम्बकटू में भी कोई ह्यूमन फॉलो कर सकता है, पटना में कर सकता है, और वो जो है ल्हासा में भी कर सकता है, और वो जापान में कर सकता है, वो हवाई में कर सकता है, कहीं भी कर सकता है। और सेम तो जैसे न्यूटन का लॉ यूनिवर्सल था, वैसे उन्होंने यूनिवर्सल मोरल लॉ दिया ऑफ द न्यूमिनल वर्ल्ड, जिसको प्योर प्रैक्टिकल रीजन से आप फिनोमिनल वर्ल्ड में हार्मोनाइज करके अपनी जीवन मोरली जी सकते हैं।
तो ये सब तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि ऑटोनोमसली एक्ट करने का मतलब क्या होता है कि अपना एंड गोल खुद आप फ्रीली सेट करते हो, acting as per the law जिसके की ऑथर आप खुद हो, and doing acts as an end in itself. ये हम लोगों ने देखा, कोई भी कार्य केवल इसलिए करते हो कि वो अपने आप में गुड है, वर्चुअस है, इनहेरेंटली गुड है, कोई पर्पस नहीं है उसको करने का कि हमको ये मिल जाए वो मिल जाए, just as a moral duty आप एक्ट को करते हो और दूसरे को जो है आप एज ए एंड ट्रीट करते हो, दूसरे ह्यूमन बीइंग को माध्यम या मींस के रूप में ट्रीट नहीं करते हो, आप किंगडम ऑफ एंड में बिलीव करते हो जो न्यूमिनल वर्ल्ड है। अब यहाँ पे एक चीज और देखिए कि गीता में जो कहा गया है कर्मण्यवाधिकरस्तु मा फलेषु कदाचन, वो, वो, वो वही चीज है कि आप किसी भी कार्य को कोई फल की इच्छा से मत कीजिए कि ये मिल जाएगा वो मिल जाएगा, just as a moral duty कीजिए तो वो एक्ट मोरल है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल लीजिए कि मैं आपको पढ़ाता हूं, आ, मैं कहने को बोलता हूं कि मैं फ्री पढ़ाता हूं, लेकिन ये कांत के अनुसार से मोरल एक्ट नहीं है, क्योंकि इसमें इच्छा है रेपुटेशन की, आप मुझे अच्छा कमेंट करें, मैं कहूं कि मैं बहुत ज्यादा लोगों को हेल्प कर रहा हूं, स्टूडेंट जो है मेरे चलते, ये जो एक लोभ तो है मेरे अंदर, ये, ये फ्री नहीं है, हम एज ए मोरल ड्यूटी नहीं कर रहे हैं, कुछ आशा इच्छा से कर रहे हैं। तो कांत के नजरिए से देखिए तो मेरा एक्ट भी ये जो है मोरल नहीं है। आप सोच के देखिएगा, इतना स्ट्रिंजेंट है कि आप देखेंगे कि ऑलमोस्ट सभी हमारा एक्ट जो है वो कांत के अनुसार से मोरल नहीं है। तो कांतियन मोरलिटी आपसे इतना हाई डिमांड करता है कि मोरल होना डिफिकल्ट है, इसीलिए तो कोई गांधी जी नहीं बन पाता, उन्होंने कांतियन मोरल अपनाने की कोशिश की, उसको आइडियलिस्टिक लोग मानते हैं। हम लोग जो, जो एक्ट करते हैं सब में तो कुछ ना कुछ इच्छा रहती है। I hope कि आप समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं। आइए अब हम लोग देखते हैं कि उनका जो यूनिवर्सल मोरल प्रिंसिपल जो उन्होंने दिया था, जो न्यूटन बनना चाहते थे न्यूमिनल वर्ल्ड का, तो उन्होंने तीन लॉ उन्होंने भी दिया, वो क्या था और कैसे उसको फॉलो करके आप जो है फ्री हो सकता है, मतलब stringent freedom, freedom as autonomy. तो इसको सीआई अब से हम लोग बोलेंगे, categorical imperative. Are moral law co-authored by each and every human being as a rational moral agent by using pure practical reason. अब आप लोग pure practical reason समझ गए होंगे, rationality समझ गए होंगे, human being को वो rational moral agent मानते हैं, इसीलिए वो phenomenal world से पड़े जो है noumenal world के जीव हैं। और ये भी आपने अभी तक समझ लिया होगा कि यदि आप अपना लॉ खुद लिखते हैं, उसके को ऑथर उसी को फॉलो करते हैं, तो आप फ्री हैं। तो सीआई वो लॉ है जो आप को ऑथर करते हैं हर अदर मेंबर जो ह्यूमैनिटी का है उसके साथ, आप उसके को ऑथर हैं। उन्होंने जो है बहुत सारे फॉर्मुलेशन दिए थे, लेकिन तीन लॉ में उसको आप बांट सकते हैं। फर्स्ट जो लॉ या फॉर्मूला है वो है act according to that maxim whereby you can at the same time will that it should become a universal law. अभी तो पांच बार कम से कम पढ़िएगा। बेसिकली इसमें मैक्सिम, एक दो वर्ड का मीनिंग देख लीजिए कि मैक्सिम जो है वो वर्ड क्या है। मैक्सिम मतलब रूल, लॉ, रेगुलेशन, कोई एक रूल जो है। और विल यहाँ पे जो है वो इंग्लिश का वर्ब नहीं है, विल का मतलब वो है वही गुड विल, जो आप एक तरह का डिजायर, मतलब डिजायर नहीं, जो मतलब फोर्स जो कि कॉज करता है कोई एक्शन को, उसको विल जो बोलते हैं, इच्छा शक्ति कह लीजिए। तो अब ये क्या कह रहा है कि act only according to that rule, maxim को रूल पढ़िए, whereby you can at the same time desire, will को डिजायर कर लीजिए, that it should become a universal law. मतलब कि कोई भी आप यदि काम करते हैं, कार्य करते हैं, तो उस रूल के अनुसार कीजिए जो कि आपकी इच्छा हो कि वही रूल जो है यूनिवर्सल लॉ ऑफ नेचर बन जाए। आप समझिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं या कांत क्या कहना चाह रहे हैं। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, आप जो है कोई कार्य कर रहे हैं, वैसे मान लीजिए आप किसी को सच बोल रहे हैं, आप हमेशा सच बोलते हैं मान लीजिए, तो आप ये इच्छा रखते हैं कि सच बोलना जो है यूनिवर्सल लॉ बन जाए नेचर में, मतलब सब कोई सच केवल बोले। क्या यही इच्छा नहीं होती जब हम सच बोलते हैं तो? या इसका उल्टा लीजिए, जैसे आप जो है किसी का मर्डर करते हैं मान लीजिए, मतलब या करने का इंटेंशन भी करते हैं, तो आप जरा सोच के देखिए, क्या आप कभी ऐसा सोच सकते हैं कि ये यूनिवर्सल लॉ बन जाए मर्डर करना एक दूसरे का? कभी सोच सकते हैं आप ऐसा? यदि आप सोचेंगे तो कभी आप मर्डर नहीं करेंगे। आप समझिए इस चीज को। जो आदमी कोई डकैत या कोई भी मर्डरर जो मर्डर करता है, हत्या करता है, वो ये मान के चलता है, ये डिजायर करके चलता है कि नहीं मर्डर करना यूनिवर्सल लॉ बन जाए। उसकी इच्छा ये होती है कि यूनिवर्सल रूल बन जाए कि कोई किसी का मर्डर ना करे। ये सोच के जो है वो एक्सेप्शन बनना चाहता है। आप इसका और एग्जाम्पल लीजिए उल्टे तरीके से। जैसे मान लीजिए, बहुत मैंने बहुत बार दिया है कि एक गांव में एक जमींदार है, वो कहता है कि चलो सब लोग जुटा करके खीर जो है, एक त्योहार है, उसमें एक एक लोटा रात में एक बड़ा सा घड़ा रख देता है या बड़ा सा आप समझिए बर्तन, उसमें कहता है एक एक लोटा दूध रात में सब लोग गिरा देगा, उसी से जो है खीर बनेगी अगले दिन। अब देखिए क्या है, मान लीजिए एक इंडिविजुअल है, वो सोचता है कि यूनिवर्सल लॉ क्या हो वो अपने एक्शन के लिए, कि हर कोई ऐसे कंडीशन में दूध जो है कॉमन वो बर्तन में डाल दे। लेकिन वो सोचता है ये तो यूनिवर्सल लॉ बने, लेकिन हम केवल एक्सेप्शन रहें, और वो एक लोटा पानी मिला देता है। ये ये मानते हुए कि यूनिवर्सल लॉ तो यही होना चाहिए कि सब लोग दूध देंगे, सोचता है चलो मैं एक्सेप्शन बनूंगा मेरा थोड़ा फायदा हो जाएगा। वो इमोरली एक्ट कर रहा है। मोरल एक्ट ये है कि वो यूनिवर्सल एक्ट जो मानता है कि सब लोगों को दूध देना चाहिए, उसी को वो करता है। और जब भी आप इमोरली एक्ट करते हैं तब भी आप कॉन्शियसली ये जानते हैं कि यूनिवर्सल मोरल क्या है। जब आप झूठ बोल रहे होते हैं तो आप डिजायर मन में करते हैं कि पूरी दुनिया में जो है सच बोलना यूनिवर्सल हो, तभी झूठ बोलने का मतलब है। याद रखिए, यदि आप ये डिजायर करते हैं कि दुनिया में झूठ ही बोलना यूनिवर्सल लॉ हो, तो फिर झूठ बोलने का आपके लिए कोई फायदा नहीं है। बिकॉज आप किसी को झूठ बोल रहे हैं, वो किसी को झूठ बोल रहा है, आपके झूठ को कोई मान ही नहीं रहा है कि वो सच है, तो फिर तो कोई फायदा नहीं है। आपका झूठ तभी तक उसकी ताकत है जब तक यूनिवर्सल लॉ है सच बोलना, और इसीलिए आपके झूठ को कई लोग सच मान लेते हैं और आपको फायदा हो जाता है। यूनिवर्सल लॉ है मर्डर नहीं करना, इसीलिए आपका मर्डर करना जो है फायदा हो जाता है, क्योंकि आप मर्डर करने के बाद उसको लूट करके सेफली आपको जीवन जी सकते हैं, कुछ चीजें खरीद सकते हैं। यदि सब सबका मर्डर करता यही लॉ होता तो आपने मर्डर करके निकले और आपका भी किसी ने मर्डर कर दिया, तो फिर आपको किसी को मर्डर करने की जरूरत ही क्या है। फिर से आप आइए इस पे, act only according to that maxim whereby you can at the same time will, मतलब इच्छा करें, that it should become a universal law। मतलब कहने का मतलब ये है, मैंने बहुत सारे निगेटिव एग्जाम्पल दिए, लेकिन पॉजिटिव एग्जाम्पल ये है कि आप हमेशा वही कार्य करें जो इस उस रूल के अनुसार हो जिस रूल को आप सोचे कि वही यूनिवर्सल रूल बन जाए, वैसा ही कार्य करें। ये फर्स्ट लॉ है। सेकंड लॉ है humanity formula. Act in such a way that you always treat humanity, whether in your own person, अपने को भी, or in person of the any other, never simply as means but always as same time as an end in itself. किसी व्यक्ति को मीन्स माध्यम के रूप में इस्तेमाल मत कीजिए, सबको जो है एंड समझिए। अपने आप में वो एंड है, अपने आप में एक ह्यूमन जो है पूर्ण है, वो किसी के लिए मीन्स नहीं है। इसीलिए जो यूटिलिटेरियनिज्म को यहाँ पे वो काटते हैं। यूटिलिटेरियनिज्म में क्या होता है कि पांच आदमी की जान बचाने के लिए एक आदमी की जान आप दे सकते हैं, क्योंकि पांच आदमी का हैप्पीनेस बढ़ रहा है, एक का पेन हो रहा है, तो नेट हैप्पीनेस बढ़ रहा है। जीएचपी प्रिंसिपल से आप उस एक आदमी की हत्या कर सकते हैं यदि ऐसी नौबत आ जाए। वो मोरल है वो एक्ट करना। लेकिन कांत कहते हैं नो, ये बिल्कुल मोरल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने उस आदमी को मीन्स के रूप में इस्तेमाल किया पांच आदमी के हैप्पीनेस के लिए, तो आपने लॉ को तोड़ा, आपने इस यूनिवर्सल लॉ को तोड़ा, इसलिए वो इमोरल है। Third, autonomous formula, autonomy formula, so act as if you were through your maxim, मतलब अपने जो रूल बनाया है, a law making member of a kingdom of ends. आप को ऑथर बन जाते हो यूनिवर्सल मोरल लॉ के अपने जो रूल जिससे एक्ट तुम करते हो। यदि आप ऐसे रूल से एक्ट करते हो जो यूनिवर्सल मोरल लॉ बन जाता है, तो आप को ऑथर बन जाते हो एक किंगडम ऑफ एंड्स वाले दुनिया के, जो न्यूमेनल वर्ल्ड है उसके आप ऑथर बन जाते हो, लॉ मेकर बन जाते हो। जस्ट उसी तरह जैसे रूसो बोलते हैं कि जनरल विल के थ्रू जो है आप को ऑथर बन जाते हो उस लॉ का जो पॉलिटिकल कम्युनिटी अपने आप को देती है। और जब आप उस लॉ को फॉलो करते हो जो आप खुद बनाए हो, जिसके ऑथर आप खुद हो, तो आप जो है एक्ट ऑटोनोमसली करते हो और आप रियल मायने में फ्री हो, आप मोरल फ्रीडम अटेन करते हो, आप गुडनेस अटेन करते हो, आप वर्चू अटेन करते हो, आप वर्चू को जमा करते हो।
एंड हार्मोनाइजिंग प्रिंसिपल है इस तीन फॉर्मूला के बाद जो मैंने आपको बोला pure practical reason. Harmonising principle यह है कि ये सारा आता तो है न्यूमेनल वर्ल्ड से ये सारा लॉ, लेकिन आप उसको हार्मोनाइज करते हो जो किंगडम ऑफ इंड से लेके आते हो, लेकिन किंगडम ऑफ नेचर में उसको यूज करते हो अपना जीवन जीने के लिए। न्यूमेनल वर्ल्ड के जो ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड के जो रीजन से जो आपने मोरल यूनिवर्सल प्रिंसिपल को ऑथर किया, उसको इस्तेमाल आप फिनोमिनल वर्ल्ड में करते हो जीवन जीने के लिए। यही प्योर प्रैक्टिकल रीजन है, यही हार्मोनाइजिंग प्रिंसिपल है और यही जो है कांत की ताकत है कि ये केवल प्लेटोनिक नहीं है, आइडियलिस्टिक नहीं है, यूटोपिक नहीं है, ये आपको जीवन जीने के लिए जो है ये हेल्प कर सकता है। गांधी जी ने ऐसी कोशिश की। One gain moral freedom by acting as per CI as its co author. क्यों क्यों उन्होंने कहा कि आप मोरल फ्रीडम जो है आपको मिल जाता है यदि आप सीआई के अनुसार एक्ट करते हो एज इट्स को ऑथर? क्यों? क्योंकि autonomy is acting as the law made by oneself. ये तो मैं बार बार बोल रहा हूं, तीसरी चौथी बार, कि ऑटोनॉमी का मतलब होता है कि आप केवल उसी एक्ट को करें जिस उसी लॉ पे एक्ट करें जो लॉ खुद आपने बनाया है, तो आप उसके ऑथर हैं। और acting autonomously is acting freely, और acting freely and autonomously is acting morally, and acting autonomously morally is being virtuous, being good, being moral. This is in nutshell इनकी फिलॉसफी है, मोरल फिलॉसफी, और वो कैसे फ्रीडम से जुड़ती है। अब यदि हम लोग कांत के फ्रीडम को निगेटिव पॉजिटिव जो इसे बर्लिन ने दो खाने में बांटा है, यदि उसमें हम लोग देखने की कोशिश करें तो इनकी जो दोनों एलिमेंट इसमें है, निगेटिव एंड पॉजिटिव फ्रीडम दोनों के एलिमेंट हैं। Kantian freedom implies freedom from, यदि फ्रीडम फ्रॉम को यदि आप निगेटिव मानते हैं, लेकिन ऑफकोर्स उसमें इंटरनल कंस्ट्रेंट भी है, केवल एक्सटर्नल नहीं है। आप हॉब्सेनियन या बेंथम का यदि निगेटिव Liberty देखेंगे तो बहुत वो एकदम मिनिमलिस्ट है, मतलब कि निगेटिव फ्रीडम का मतलब क्या है कि फ्रीडम फ्रॉम एक्सटर्नल कंस्ट्रेंट, आपको कोई रोकता नहीं है कि आपको क्या करना है, क्या खाना है, क्या पहनना है, कहाँ जाना है, तो आप फ्री हो in in Hobbesian sense, that is a very minimalist. लेकिन एक उसमें थोड़ा और जुड़ सकता है कि यदि आप इंटरनल जो आपका इंक्लिनेशन है, desire, passion, interest, whims, fancy, उससे भी यदि आप कंस्ट्रेंड हो रहे हो तब भी आप एक तरह से निगेटिव फ्रीडम आपका जो है वो रुक रहा है, मतलब फ्रीडम फ्रॉम है, तो वो भी कांत में है। तो एक्टिंग ऑटोनोमसली जो है वो क्या है, मैंने हम लोगों ने बताया कि without inclination, desire, passion, interest, benefit, internal constraint. और एक्टिंग ऑटोनोमसली का मतलब है without being influenced by whims and fancies, desire and passion of other external constraint. तो आप एक्सटर्नल इंटरनल दोनों ही कंस्ट्रेंट से जब आप परे हो जाते हैं तो इसीलिए कांतियन फ्रीडम एक तरह का फ्रीडम फ्रॉम कंस्ट्रेंट है, बोथ इंटरनल एक्सटर्नल, उस मायने में इसको आप निगेटिव फ्रीडम कह सकते हो। लेकिन Kantian freedom is also implies exercising free will, आप लोगों ने देखा एक्टिंग ऑटोनोमसली, ये फ्रीडम ऑफ चॉइस को भी दिखाता है। Of setting one goal and, मतलब खुद अपने हम जो है पर्पस गोल एंड को सेट कर पाते हैं, नॉट लाइक पत्थर। बीइंग ऑथर ऑफ कैटेगोरिकल इंपेरेटिव, खुद अपना लॉ लिखते हैं जिसको पे चलते हैं, उसके हम को ऑथर हैं। And acting as rational moral agent. इसलिए इस मायने में इनका जो फ्रीडम है वो सेल्फ गवर्नमेंट है, मोरल डेवलपमेंट है, सेल्फ मास्टरी है, सेल्फ रियलाइजेशन है, जो गांधीयन स्वराज है, उस मायने में ये पॉजिटिव फ्रीडम है। इसीलिए कांत का जो फ्रीडम का कॉन्सेप्ट है वो बोथ फ्रीडम निगेटिव और पॉजिटिव दोनों खाने में रखा जा, जा सकता है, लेकिन ज्यादा ये जो है पॉजिटिव फ्रीडम की तरफ जाता है यदि आप इसे आप बर्लिन के तरफ से जाइए। अब हम लोग जो है जेएस मिल का जो फ्रीडम एज ऑटोनॉमी है, क्योंकि ये सिलेबस में इसलिए मैं इसको अटेम्प्ट कर रहा हूं, वो उतना स्ट्रेनस नहीं है आपके दिमाग पे, इतना कठिन नहीं जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, लेकिन फिर भी बहुत तेजी से हम लोग प्लीज अलाउ मी कि थोड़ा चलें क्योंकि काफी देर हो जाएगा इस वीडियो में, क्योंकि ये थोड़ा सिंपल है। यहाँ पे एक बात ये समझिए कि मिल इंग्लिश में लिखते हैं, आप ऑन Liberty से मैंने पढ़ा चैप्टर थ्री में जो है फ्रीडम एज ऑटोनॉमी की बात वो करते हैं, वो बहुत आसान है। Immanuel Kant के जर्मन आइडियोलॉजी और मोरल फिलोसफी से बहुत डिफिकल्ट है उसको समझना। आप उसकी बुक को, मैंने तो उनकी बुक को पढ़ने की भी हिम्मत नहीं की, जो कमेंट्री है उसके बेसिस पर बनाया, लेकिन इसको तो मैंने ऑन Liberty को पढ़ा आपको पढ़ाने के लिए। सो फ्रीडम एज ऑटोनॉमी यदि मिल का आप लीजिए तो ये ज्यादा सिंपल है। जैसे मैंने बोला, उनका ये कहना है कि individuality and self development of unique character denote autonomy and free will. बहुत सिंपल कि एक आदमी अपना खुद जो है अपना व्यक्तित्व, अपना कैरेक्टर, अपने यूनिक वे में अपना जो फ्रीडम ऑफ चॉइस है कि उसको कैसा व्यक्ति बनना है, उसके लिए क्या अच्छा है, मतलब गुड लाइफ का कॉन्सेप्शन वो खुद जो है तय करता है और अपने को खुद जो है डेवलप करता है यूनिक वे में, अपना खुद का यूनिक पर्सनालिटी बनाता है। वही जो है ऑटोनॉमी एंड फ्री विल है, वो किसी के दूसरे के विम्स फैंसी से बंधा हुआ नहीं है। तो यहाँ देखिए इंडिविजुअलिटी और डेवलपमेंट ऑफ यूनिक कैरेक्टर, इन दोनों को यदि आप समझिए तो इंडिविजुअलिटी का उनका कहना था कि पहला देखिए मिल डिक्लेयर करते हैं कि over himself, over his own body and mind the individual is sovereign. ये उनका एक कथन है, मतलब इटैलिक में है तो उन्हीं की बात द्वारा कहा गया है, समझिए, बाकी पैराफ्रेज्ड है। तो मतलब यहीं से उनका निकलता है कि एक आदमी को जो है अपने शरीर पे पूरा पूरी तरह सॉवरेंटी है, अपने माइंड पे है, इसलिए उसके थॉट एक्सप्रेशन पे कोई बंधन नहीं हो सकता है, उसके एक्ट जो सेल्फ रिगार्डिंग है जो उसी पे उसका असर पड़ता है, उसके बॉडी पे माइंड पे, उसको कोई जो है नहीं इंटरफेयर करना चाहिए जब तक कि वो हार्म दूसरे को ना कर रहा हो या अदर रिगार्डिंग नहीं कर रहा हो। और कोई भी आदमी कुछ भी कहता है, चाहे वो आपको कितना भी अप्रिय लगे, तो उसको सुनना चाहिए क्योंकि ट्रूथ जो है मल्टी डायमेंशनल होता है। ये सब चीजें मैंने आपको बताया है ऑन Liberty का।
तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट ये है कि इस सॉवरेंटी माइंड बॉडी से इंडिविजुअलिटी भी निकलती है, वो इस तरह से कि फ्रीडम ऑफ चॉइस है to develop his own life as one that he has autonomously chosen. आप जिस तरह से सोचते हो कि गुड लाइफ क्या है, उसको आप जो चूज करते हो वो है freedom of choice. The human यहाँ उनके ही लैंग्वेज में the human faculties of perception, judgement, discriminative discriminative feeling, मतलब किसको आप अच्छा मानते हो बुरा, mental activity and even moral perfection are exercised only in making a choice. जब आप चॉइस मेक करते हो, आप लाइफ चॉइसेस खुद तय करते हो कि आपको इस रास्ते जाना है, उस रास्ते जाना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आपको इस तरह से लाइफ जीनी है, उस तरह से, तब आप जो है इंडिविजुअलिटी डेवलप करते हो। Central feature of the good life that it is a life chosen by for oneself. जब आप अपना खुद अपना जीवन तय करते हो, यहाँ पे कांत का वो भी है निहित है इसमें कि जब खुद अपने लाइफ का गोल एंड आप पर्पस सेट करते हो तो आप जो है ऑटोनोमस हो, वो बात यहाँ भी है। The power और capacity for critical inquiry, scrutiny of prevailing ideas and convention, and subjecting them to the litmus test of reason. ये भी है, मान लीजिए कि कोई चीज हजारों साल से कोई परंपरा चली आ रही है, तो उसी को निभाना जो है ये इंडिविजुअलिटी नहीं है। हर परंपरा को अपने जो रीजन रैशनलिटी पे टेस्ट करना और तब जो है सेटिस्फाई होना कि हाँ ये करना चाहिए, आज के जमाने में ये है, उसको करना और क्वेश्चन करना और त्याग देना उन सबको जो आपको लगता है सड़ा गला है, वो भी इंडिविजुअलिटी है, वो भी ऑटोनॉमी है। It mean, और यदि ऐसा आप करते हैं तो आप सेल्फ डेवलपमेंट करते हैं, सेल्फ मास्टरी आप अटेन करते हैं और आपका एक्सप्रेशन ऑफ फ्री विल है इनके अनुसार से। तो scrutiny of prevailing ideas convention, ये तो ये तो दूसरी बार हो गई। Author of one's rule of conduct not guided by will, tradition और कस्टम्स और अदर पीपल। इसमें जो है कांत का वो आइडिया छिपा हुआ है कि आप किसी दूसरे के whims, fancies, inclination, desire, passion पे एक्ट नहीं करते हैं, अपने भी नहीं और दूसरे के भी इरेशनल नहीं। वही यहाँ भी उसी तरह की बात ये कहते हैं। इसमें वो ये भी जोड़ते हैं कि not guided by will, tradition और कस्टम ऑफ अदर पीपल। दूसरा लोग कहेगा कि ये करना अच्छा है, यही समाज करते रहे। No, as a individual soul यदि हम ये सोचते हैं कि हमको करना है तो करना है, पूरा समाज एक चीज करे, हम यदि अलग करें और यदि हम सेटिस्फाइड है अपने रीजन से कि वो करना सही है, तो वही इंडिविजुअलिटी है। और इसी के से जुड़ा हुआ है कि डेवलपमेंट ऑफ यूनिक कैरेक्टर किसको बोलते हैं, वो भी जो है ऑटोनोमसली एक्ट करने का एक पार्ट है इंडिविजुअलिटी के साथ में। उनके ही लैंग्वेज में देखिए तो a person whose desires and impulses are his own, खुद अपना है, वो कोई दूसरे के विल से उसके डिजायर या इंपल्स नहीं निकलते हैं। Are the expressions of his own nature, उसके खुद के अपने नेचर से निकला है। As it has been developed and modified by his own culture, और वो मॉडिफाई मॉडरेट हुआ है उसके अपने ही ओन कल्चर से, अपने ही एक्सपेरिमेंट ऑफ लाइफ से। He is said to have a character. Character का ये डेफिनेशन जो है वो देते हैं।
और इट इज डिनोटेड, ये जो कैरेक्टर है, it is it denoted rich variety of experiments of living. सबको अधिकार है, मिल कहते हैं लाइफ का एक्सपेरिमेंट करने का, कि ये फॉर्म लाइफ का अच्छा है कि ये फॉर्म है, यहाँ गिरने का, उसमें असफल होने का सबको अधिकार है, और फिर जो उसको बेस्ट लगता है उस लाइफ को चुनने का ये अधिकार है। ये नहीं कि आपको ग्रिड फिक्स है कि आपको इसी रास्ते जो है लाइफ को जीना है, यही जो है सत्य है, ये ये नहीं है freedom. Experiments of living, exposing oneself to wide range of possible form of life, free to develop their own way of living. बार बार यही आ रहा है, अपना ओन एंड गोल चुनना, चुनना, own conception of good life को डेवलप करना as per one's own reason rationality, और फिर उस पे चलना बिना ये सोचे हुए कि पूरे और लोग क्या कर रहे हैं, हम मेरे जैसे कितने करने वाले लोग हैं, एक भी यदि हम अकेले हैं तब भी वो ठीक है, वो हम इडियोसिंक्रेटिक हो सकते हैं, हम जो है यूनिक हो सकते हैं, हम सबसे अलग हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसीलिए developing unique personality, character and self culture जो है वो एक्टिंग ऑटोनोमसली है। अब उनके ही लैंग्वेज में देखिए तो human nature is not a machine, वो कोई मशीन नहीं है, to be built after a model, कि एक मॉडल है उस पर ह्यूमन नेचर को बना दीजिएगा, एंड सेट टू डू, जब कांत भी कहते हैं कि हम पत्थर नहीं है कि आप उसको जो है न्यूटन लॉ पे डाल दीजिएगा, तो ये भी कहते हैं human nature is not a machine to be built after a model and set to do exactly the work prescribed for it, but a tree which requires to grow and develop itself on all sides according to the tendency of the inward forces which make it a living thing. मतलब हम एक वृक्ष की तरह हैं, हम कहीं भी हमारी शाखा किसी भी तरह निकल सकती है, उस पर कोई बंधन नहीं हो सकता, एक पेड़ पे कोई बंधन नहीं हो सकता है। हम बोनसाई पेड़ नहीं है काट करके आप गमले में लगा दोगे, एक नेचुरल पेड़ के जैसा हमारी शाखाएं हर डायरेक्शन में जा सकती है। जो हमारा नेचर है और जो हमारा जीन है, जो हमें सीड है, जिन जो हमें खाद पानी मिला है, जो हवा है, उससे जो हम डेवलप होंगे वही हमारा ट्रू नेचर है। उसी तरह आदमी का भी जो जीन है और जो उसको एनवायरनमेंट मिलता है, जो अपना एक्सपेरिमेंट ऑफ लिविंग है, उससे ही वो लाइफ का दिशा और दशा तय होगा, किसी और के विम्स फैंसीज पे नहीं। यही एक्टिंग ऑटोनोमसली है, यही फ्रीडम है, यही फ्री विल का एक्सप्रेशन है मिल के अनुसार। इट डिनोट इक्सेंट्रिसिटी, जैसे मैंने कहा ना इडियोसिंक्रेसी, मतलब कि आप एकदम यूनिक होना, सबसे हट के होना। Yes, being different, unique, non conforming, सबसे अलग हट के यदि हम हैं तो हम में इंडिविजुअलिटी जिंदा है। कंफॉर्मिटी यदि है तो हम मास सोसाइटी में बस एक भीड़, एक मल्टीट्यूड में बदल गए, हम जो है कुछ इंडिविजुअल नहीं रह गए। उनके ही लैंग्वेज में to point at someone different, यदि कोई बहुत डिफरेंट है तो मिल कहते हैं उसको आप बोलिए कि वो वाइल्ड है, इरेटिक है, इस तरह का एडजेक्टिव आप दीजिए तो वो कहते हैं कि उसी तरह है जैसे कि नियाग्रा रिवर जो कल कल छल छल बहती रहती है, उसको आप बोलें कि अरे यार ये तो बड़ा बेकार है, ये एक कैनाल के जैसा जो है, एक नहर के जैसा, वो डच नहर जो इतना शांति से बहता है, उसके ऐसा क्यों नहीं बह रहा है? एक नदी कैसे एक कनाल के जैसा बहेगा? एक ट्री कैसे जो है आपको वो बोनसाई पौधे की तरह अपने को काट छाट करके आपके लिए ब्यूटीफुल दिखेगा? एक आदमी जो है वो पत्थर की तरह कैसे बिहेव करेगा न्यूटोनियन लॉ से? आदमी एक फ्री विल है, फ्री कॉन्शियंस है, उसमें इंडिविजुअलिटी है, उसमें सोचने की ताकत है, जो कांत कहते हैं। वो अपना एंड गोल सेट कर सकता है, अपना लॉ का खुद निर्माता बन सकता है। तो इस मायने में जो है वो मिल कहते हैं कि वो यूनिक पर्सनालिटी डेवलप करना इंडिविजुअलिटी है और उसी को वो फ्रीडम कहते हैं। तो दो चीजें, individuality and development of unique character. लेकिन यहाँ पे आपको एक बात समझनी चाहिए कि वो ये सारा जो ऑटोनॉमी का जो जस्टिफिकेशन देते हैं या फ्रीडम का, वो यूटिलिटेरियन व्यू पॉइंट से देते हैं। ये कांत से बिल्कुल अलग हो जाता है। अब उनका कहना है कि ये जो मोरल एंड मेंटल ऑटोनॉमी जो है वो एक मीन है to personal growth, discovering the nature of good life. And ये जो आप जब इंडिविजुअलिटी डेवलप करते हैं और यूनिक कैरेक्टर डेवलप करते हैं तो ये इंडिविजुअल को हेल्प करता है अपना ओन टैलेंट डेवलप करने में और अपना ओन लाइफ स्टाइल में, और उसको जीनियस बनने में या उसको इंटेलेक्चुअल बनने में हेल्प करता है। उसकी जो मोरल फैकल्टी होती है वो बढ़ती है। लेकिन ये ऐसा होना केवल अपने आप में जो है वो कोई वर्थ नहीं है, वो समाज के लिए जो है वो वर्थ हो जाता है। ये कैसे हो जाता है? इंडिविजुअल को तो वो हैप्पीनेस देता है, ये मिल कहते हैं। कैसे? क्योंकि happiness for Mill was the ability of the individual to discover his innate power, जो अंदर से गॉड ने दिया है या नेचर ने दिया है, and develop these while exercising his human ability of autonomous thought and action. तो यदि आप ऑटोनोमस थॉट एंड एक्शन रखते हैं, इंडिविजुअलिटी डेवलप करते हो, तो आपको हैप्पीनेस मिलेगा, आपको लगेगा यस हम हैप्पी हैं। तो एक तो इंडिविजुअल हैप्पी होगा, लेकिन moral and mental autonomy would produce considerable variety of thought and behavior in society. और उस diversity of character and culture से जो है सोसाइटी को क्या मिलता है? It provides the engine of productive tension that drives society, community, nation forward. वही वो फर्मेंट है, यही ये इंडिविजुअलिटी, यही जो अलग होना, यही कैरेक्टर यूनिक होना समाज में जो है वो बिल्ड करता है इंटेलेक्चुअल क्रिएटिविटी। वही वो भट्टी है जहाँ से यूनिक थॉट निकलते हैं। आप याद कीजिए गैलीलियो को, याद कीजिए कोपरनिकस को, याद कीजिए सोक्रेटिस को, याद कीजिए बड़े-बड़े फिलोसफर को जो एकदम अलग हट करके थॉट देते हो, पूरी दुनिया जो है वो बदल जाती है। वहीं से, ये भीड़ से नहीं निकलती है, जो जो लोग सबके साथ कंफर्म करते हैं उससे नहीं निकलती है। और समाज में जब तक ये भट्टी जल रही है क्रिएटिविटी की, यूनिकनेस की, इंडिविजुअलिटी की, तभी तक समाज आगे बढ़ रहा है, नहीं तो वो गंदे नाले की तरह तब्दील हो जाएगा। जब तक वो ह्यूमन लाइफ जो है वो नियाग्रा या गंगा नदी जो हरिद्वार में होती है अटखेली कर रही है, तब तक ही जो है वहाँ आपका लाइफ का फ्लो चल रहा है, सिविलाइजेशन का ग्रोथ हो रहा है, रीजन रैशनलिटी बढ़ रही है, इंटेलेक्चुअल बढ़ रहा है, जीनियसिटी बढ़ रही है। जब वो कैनाल में कन्वर्ट हो जाएगा तो वो ठहर जाएगा, लाइफ वहीं पे रुक जाएगी, ह्यूमन सिविलाइजेशन का ग्रोथ रुक जाएगा। ये उसी तरह की बात है जैसे कि जीनेटिक डाइवर्सिटी जो है वो स्पेसीज को सरवाइव करती है, उसी तरह डाइवर्सिटी ऑफ कैरेक्टर, इंडिविजुअलिटी एक समाज को रोबस्ट बनाता है, सिविलाइजेशन को रोबस्ट बनाता है, उसको मरने से बचता है। कोई सिविलाइजेशन तभी फ्लरिश करती है जब ऐसे लोगों को बढ़ावा दिया जाता है जो अलग हों, हट के हों, इंडिविजुअलिटी डेवलप करें, यूनिक कैरेक्टर डेवलप करें। मिल का ऐसा कहना है। So eccentric, non-conforming, unique and strong personality are defense against the wave of conformation and homogenization of the mass society. वो, वो मास सोसाइटी की एक क्रिटिकल रहते हैं, मास सोसाइटी जो सबको अपने में समेट लेती है, जो सबको कंफर्म करती है, एक ही जैसा सोचने पे विवश कर देती है, उस वो समाज के ग्रोथ को रोक देगी, सिविलाइजेशन के प्रोग्रेस को रोक देगी, और उसके अगेंस्ट में एक एंटीडॉट है eccentric, non conforming and unique character का होना, इंडिविजुअलिटी का होना। इसलिए फ्रीडम उनके लिए जो है एक यूटिलिटेरियन है, समाज को बचाने का या बढ़ाने का एक रास्ता है। इंडिविजुअल के लिए भी वो फायदेमंद है और समाज के लिए भी। इस मायने में देखेंगे कि कांत के अनुसार से वो तो इमोरल हो गया, क्योंकि उसका एक पर्पस हो गया, वो एक मीन्स हो गया। फ्रीडम इटसेल्फ यहाँ पे एक मीन हो गया फॉर समथिंग एल्स, फ्रीडम अपने आप में कोई वर्थ नहीं रहा। तो कांत के अनुसार से यहीं पे वो जो है इमोरल हो गया। Hence individuality and liberty to develop one's own person character is good for the individual and for the society. ये एक मीन्स है to attain some other benefit जो यहाँ पे हम लोगों ने बताया। बेनिफिट ये कि इंडिविजुअल को हैप्पीनेस, समाज को जो है प्रोग्रेस, ग्रोथ, सिविलाइजेशनल प्रोग्रेस। इसलिए इन दोनों की यदि हम तुलना करें तो काफी हम डिफरेंस देखेंगे। दोनों कहते जरूर हैं फ्रीडम एज ऑटोनॉमी, लेकिन कांत का जो फ्रीडम एज ऑटोनॉमी है वो नॉन यूटिलिटेरियन है, डिओंटोलॉजिकल है। आप दोनों का वर्ड आप समझ रहे होंगे अब तक। और मिल का जो है यूटिलिटेरियन है और टेलियोलॉजिकल है, मतलब कि कोई एक एंड के लिए जो है वो फ्रीडम एज ऑटोनॉमी यूज करते हैं। ये डिओंटोलॉजिकल अपने आप में वो जो है मोरल है, अपने आप में इंट्रिंसिकली गुड है, deontological. Intertwined to morality, virtue, goodness, उससे एकदम आप उसको निकाल नहीं सकते हैं, मोरालिटी, वर्च्यू, गुडनेस। यहाँ पे जो है it is based on individual and social need, utility, उसके बेसिस पे है, कोई इस पे मोरालिटी और वर्च्यू, गुडनेस ऐसे इंटरट्वाइंड नहीं है मिल में। Autonomy as author and follower of universal moral law, यहाँ पे जो है सब लोग को यूनिवर्सलाइज आप कर रहे हैं, मतलब इंडिविजुअलिटी एक तरह से खत्म हो रही है और आप को ऑथर बन जाते हो ह्यूमैनिटी में सबके साथ और यूनिवर्सल मोरल लॉ को करते हो। यहाँ पे autonomy is asserting individuality and developing unique character, दोनों में फर्क है, इसको और, और आप अच्छे से समझ सकते हैं।
मच मोर इनवर्ड लुकिंग। आप इसका देखिएगा कांत का तो फ्रीडम जो है बहुत इनवर्ड लुकिंग है, अपने में मतलब स्व स्वतः दीपो भवो टाइप का है, सेल्फ मास्टरी, सेल्फ डेवलपमेंट, अपना जो है खुद आप जो एक्ट करते हैं वो मोरल ड्यूटी के तौर पे करते हैं। आप जो भी आदमी को समझते हैं किसी दूसरे को भी एंड के रूप में, मोर इक्वल मोरल वर्थ के रूप में आप लेते हैं। काफी इनवर्ड लुकिंग है, सेल्फ रियलाइजेशन है, और ये मोर आउटवर्ड लुकिंग है कि आपको हैप्पीनेस मिलता है, समाज का प्रोग्रेस होता है and all. It is tilted toward positive liberty. हम लोगों ने देखा कि पॉजिटिव Liberty, पॉजिटिव निगेटिव दोनों खानों में रख सकते हैं कांत के फ्रीडम एज ऑटोनॉमी को, लेकिन ज्यादा ये पॉजिटिव Liberty है, और इसको भी आप दोनों खानों में रख सकते हैं, लेकिन ज्यादा ये निगेटिव Liberty की तरफ झुका हुआ दिखता है यदि इसे आप बर्लिन के भाषा में या डिवीजन में कहें तो। So okay dear student, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि ऐसा लगा है तो आप जरूर इसको शेयर करें और इसको लाइक करें, कमेंट करें, और यदि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं किसी भी competitive exam की तो आप EXAM GUIDE आप डाउनलोड करें, आपको काफी हेल्प मिलेगा। और इन माध्यमों से हमसे जुड़ें एंड सेफ रहें। अभी कोरोना खत्म नहीं हुआ, इनफैक्ट हम लोग थर्ड वेव में प्रवेश कर रहे हैं। आप सभी से आशा है कि आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे, मास्क पहनेंगे और दूसरे को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करेंगे, गुड सिटीजन बनेंगे। Bye, see you next very soon.